अगर आप मेरे चानेल पे नए हैं तो ये रेड कलर का बटन है इसको जरूर क्लिक कीजेगा और ये बैल आइकन का जो बटन है इसको भी जरूर क्लिक कीजेगा ताकि आपको में हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं कर सकतये हैं हलो फ्रेंड्स वेलकम बिक्टु माइच चानल आज मैं आपको बताने जा रही हूं सूजी के टोस जो कि बहुत असान और बहुती सरत तरीके से बनाये जाते है। और ये हम लोग बच्चों के लंज बॉक्स मी भी रख सकते हैं. ये बहुत ही असान और बहुत ही सरल तरिके से बनाए जाते हैं. तो चलिए हम लोग चलते हैं अपनी रेसिपी की तरह. तो चलिए देख लेते हैं हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए? सॉल्ट, साधनसार, ब्रेड़पीस, सूजी, दही, कटा हुआ बारेक टमाटर, कटा हुआ कैपसिकम, मिन्स सिम्ला मिर्च, ओनियन, मिन्स प्याज, ये सारा मटेरियल हमें तो चलिए पहले में हम इसका पेस्ट तयार कर लेते हैं मैंने एक ये बर्तल ले लिया है और अब मैं इसमें सूजी डालूँगी फिर दही डालूँगी दही एक से दो चम्मस डालना है और सभी वेजी टेबल्स जो है अब मैं इसमें मिक्स कर लूँगी टमाटर, ओनियन, कैपसिकम, सारी सबजी हमें में मेक्स कर लूँगे और अब हम इस बैटल को अच्छे से मेक्स करेंगे, इस पेस्ट को हम अच्छे से मेक्स करेंगे इस पेस्ट में अब मैं हलका सा पानी डालूँगी ताकि हमारा बैटल जो है वो अच्छे से जो यह पेस्ट है वो अच्छे से मिक्स हो जाए पुलकुल हलका हलका इसमें मैंने पानी डाला है और अब मैं इसमें डालूँगी स्वाध अनुसार नमक और हम मैं इसको mix कर लूँगे ये देखे हमारा paste जो है वो बनके ready हो चुका है फ्रेंड ना तो ये ज़्यादा मोटा है और ना ही इसको ज़्यादा पतला करना है इसको बिल्कुल normal रखना है तो चले इसे bread में किस तरीके से लगाएंगे वो भी बता देती मैंने एक ये bread लिए है इसको इस तरीके से हम रखेंगे और अपने इस paste को हम इस तरीके से इसके उपर लगाएंगे ये देखिए इस तरीके से मैंने अपना जो paste बनाया था वो लगा दिया है और मैंने अपनी flame जो है gas flame जो है वो ओन कर दी है और उस पर अपना non-stick तवा जो है वो रख दिया है और मेरा तवा जो है अब वो गरम हो चुका है और मैं अब इसमें butter लगाऊंगी आप इसमें जो भी खाते हैं देशी की जो भी oil यूज करते हैं वो आप इसमें लगाएंगे बिल्कुल हलका हलका लगाएंगे और bread को हम इस तरीके से उठाके और इस तरीके से इसको थीरे से रख देंगे और जो इसकी दूसरी परत है अब हम इसमें इस पेस्ट को यह देखिए यह लग गया है फ्रेंट्स यह बहुत ही इजी और सरल तरीके का नास्ता है आप एक बार इसे अपने घर में जरू ट्राइ कीजिएगा बहुत ही जल्दी और फटा-फट बन जाता है यह नास्ता देखिए फ्रेंट्स और यह देखिए अब इसको बिलकुल हलके-हलके इससे इस तरीके से उठा कर इस तरीके से पलट लेंगे और यह देखिए फ्रेंट्स हमारा एक तरफ जो है वो सिख चुका है रेड हो चुका है ऐसे ही दूसरी तरफ भी कर लेंगे और हमारी रेसिपी जो है वो रेडी हो चुकी है जिसे बोलते हैं सूजी वाले ब्रेड ये देखिए फ्रेंग्स और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज जुरूर बताईएगा और उसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थेंक यू